आप सभी लोगों का स्वागत है एक बार फिर से KJ CLASSES के यूट्यूब चैनल पर। हाँ जी, थंबनेल आपने बिल्कुल सही पढ़ा। अगर आपको अपनी थ्री बी में गलत फाइलिंग नहीं करनी है तो ये दो एडवाइजरी आई हैं चौदह नवंबर को। इस एडवाइजरी को पहले पढ़ लेना, तभी आप अपनी थ्री बी फाइल करना। जो आप अपनी October महीने की थ्री बी फाइल करने जा रहे हैं उसे फाइल करने से पहले ये दो एडवाइजरी पढ़ लेना। सर ये एडवाइजरी होती क्या है? एडवाइजरी होती है तुम्हें एडवाइज करने के लिए। तो पहली एडवाइजरी है ITC Reversal की, दूसरी एडवाइजरी है हमारी D R C zero one C की। तो इसके बारे में डिस्कशन कर लेते हैं। पहली बात करता है ITC Reversal की। तो भाई रूल सैंतीस है, आप लोगों को पता होगा, अगर नहीं पता है तो दोबारा पढ़ लो। रूल सैंतीस ए में बिल्कुल क्लियरली ये लिखा था, अगर आपने फाइनेंशियल ईयर बाईस तेईस में कोई आईटीसी क्लेम किया है और आपके सप्लायर ने अभी तक थ्री बी फाइल नहीं करी है, कब तक नहीं करी है? तीस सितंबर तक उसने अपनी थ्री बी फाइल नहीं करी है, तो आपको क्या करना है, आपको करंट की थ्री बी में, करंट की थ्री बी मतलब जो October महीने की थ्री बी है, आपको उसमें वो आईटीसी रिवर्स करना है। अब लोगों को बड़ी कंफ्यूजन आ रही थी, लोग बात कह रहे थे सर हम कैसे चेक करें कि भाई हमारे सप्लायर ने अपनी थ्री बी फाइल करी है या नहीं करी, हम कैसे आईटीसी रिवर्स करें, हम नहीं कर रहे। तो गवर्नमेंट ने कहा भैया टेंशन मत लो, गवर्नमेंट ने कहा टेंशन मत लो, फाइनेंशियल ईयर बाईस तेईस का जो आईटीसी तुम्हें रूल थर्टी सेवन ए के हिसाब से रिवर्स करना है उसे हमारे GST सिस्टम ने कंप्यूट कर लिया है और कंप्यूट करने के बाद रिसिपिएंट को मेल से भेज दिया है। तो सब लोग अपनी ईमेल चेक कर ले और ईमेल चेक करने के बाद वो जो आईटीसी है वो रिवर्स कर दे। सर ये रिवर्स कौन सी टेबल में करना है? तो इन्होंने बोल दिया कि फोर बी टू में करना है। तो फोर बी टू तुम्हें पता ही है, टेबल नंबर फोर बी टू, मतलब कि आईटीसी रिवर्स में जाके अदर्स में इस आईटीसी को रिवर्सल कर लेना। <clears throat> सर हमारे पास तो कोई मेल ही नहीं आई। अरे भाई तुम्हारे पास मेल नहीं आई तो तुम तो खुश हो जाओ, लड्डू बांटो। क्यों? क्योंकि तुम्हारे पास मेल नहीं आई तो इसका ये मतलब है कि तुम्हें कोई आईटीसी Reversal करना ही नहीं है, ठीक है ना। तो जिन लोगों पास मेल गई है, कौन सी मेल पे जाएगा भाई, जो भी इसमें रजिस्टर्ड मेल होगी तो वो आप अपनी मेल चेक कर लेना, ठीक है ना। और जो भी मेल आपकी है, ठीक है ना, जितना आईटीसी उसमें रिवर्स दिखा रखा है उसे क्रॉस चेक करके अपने आईटीसी को रिवर्स कर देना। ये एडवाइजरी कहती है रूल थर्टी सेवन ए की। चलिए जी, अब चलते हैं दूसरी एडवाइजरी पर। दूसरी एडवाइजरी क्या कह रही है? दूसरी एडवाइजरी ये कह रही है कि भाई मेरी बात सुनो, जो भी ITC आप क्लेम कर रहे हो थ्री बी में, उसे दिवाली का बोनस समझ के क्लेम मत करो। पहले उस ITC को टू बी के ITC से मैच कर लो। अगर वो टू बी में ITC आ रहा है तो ही उसे क्लेम करो। अगर आपने टू बी से ज़्यादा ITC क्लेम कर लिया थ्री बी के अंदर, अगर आपने थ्री बी के अंदर टू बी से ज़्यादा ITC क्लेम कर लिया तो हम आपको D R C zero one C भेजेंगे। और जब तक आप उस D R C zero one C के पार्ट बी में हमें जवाब नहीं दे देते कि भाई आपने ITC ज़्यादा क्लेम क्यों करा, ठीक है ना, या ये डिफरेंस क्यों आ रहा है, या आपने जो ITC ज़्यादा क्लेम किया है D R C zero three से, अगर वो पे नहीं कर देते तो हम आपको अगले महीने की GSTR 1 या IFF भरने नहीं देंगे, तो फिर रोना मत, ठीक है ना। तो यहाँ पर जो भी व्यक्ति इस महीने की थ्री बी फाइल कर रहा है, ठीक है ना, उसमें ITC क्लेम कर रहा है और वो टू बी से ज़्यादा है, हो सकता है पिछले साल का ITC हो इसलिए वो टू बी से ज़्यादा हो, या पिछले महीनों का ITC हो, तो जैसे ही उन्हें D R C zero one C का मिसमैच आए तो उसे उसका रिप्लाई कर देना है। रिप्लाई करने के बाद ही अपनी GSTR 1 या IFF भर सकता है, अदरवाइज नहीं। तो ये दो इंपॉर्टेंट एडवाइजरी थी, आप पोर्टल पे जाकर यहाँ से ले सकते हो। और अगर इसके बारे में डिटेल डिस्कशन आपको समझना है तो कहाँ पर जाना है, हमारे ऐप को Download करो, हमारा फुल कोर्स लो, वहाँ पर डिटेल डिस्कशन आपको मिल जाएगा। समझे मेरी बात। और ये दोनों रूल हमने अपनी GST रिटर्न्स की जो हमारी किताब है, जो हमारी नाइन नाइन सी की किताब है, वहाँ पर भी डिस्कस करें। अगर आपने हमारी GSTR nine nine C की किताब अभी तक ऑर्डर नहीं करी, अगर एनुअल रिटर्न आपने ऑर्डर नहीं करी है तो अभी ऑर्डर करके परचेज कर लो, जिससे आप अपनी नॉलेज को बढ़ा सके। वीडियो कैसी लगी मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर ज़रूर बताना। ये दोनों एडवाइजरी कैसी लगी आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर ज़रूर बताना। इस वीडियो को देखने के लिए, इतना सारा प्यार देने के लिए आपका दिल से धन्यवाद। Thank you जी।